और इसके बीश स्वामी जी आपने एक और पॉइंट जिसका जिक्र कर दिया, जिसको लेकर हम बात करने ही वाले थे हैं, वो है स्लिप एपनिया, अब एक ऐसी बिमारी है, जो अपने साथ पूरा है बिमार्यों का कुन्बा लेकर चलती है, अब इसकी परेशानी जैसे लोगो सब्सक्राइब को भी ले लेते हैं, हाँ, दोनों को अब देखो, एक तो चलो बेटियो, यह करो, अब देखो, मोटा पातों किसी को रहे गाने, हमारे यहां तो कुछ तो इतने पतले हो गए हैं, उनको मोटे करने का प्रबंद करना पड़ रहा है, यह देव शुरुती जी इधर आओ, जरह तेरा मोटा पा बढ़ाते हैं, हमारे कुछ ऐसी आत्माई हैं, कि इनको अंदर पांच-दस किलो वजन डालना पड़ेगा, लेकिन निकाले किसमें से, यहां कोई, जा है, पहाडों में चणने उतरने से आधा निकल जाता हो, यह बात तो है, कि जो सच में पहाडों की जिन्दगी जीते हैं, हाँ, आप तो दंड़ लगाओ, हाँ, दंड़ लगाओ, और जैसे, व्मारी बीटी सुरु नमसकार कर रही है, क्या नाम है? अंकिता जी करो करो सुरुनमस्कार करो मजबूत हो जाते हैं सुरुनमस्कार करके जो सुरुनमस्कार करेंगे तो अंकिता की तरह है तो पहाडों की बेटी जोसना भी है और जोसना से पता लगते है कि पहाडों पे कितनी चड़ियोगी कि अभी तक उसका फल मिल रहा है यह त तो उडन तस्तरी जैसी है, ऐसे बच्चे भी बहुत कम होते हैं पहाड़ों में इतने लंबे ठाड़े तगड़े फ्लेक्सिवल योगीनी परमयोगीनी है स्वामी जी मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं, कि तुम इसकी पत्ली कैसे हो," तुमory है क्यों। तो मैंुने कहती हूँ, यह यह वे मेरे राज्य के जीन्स हैं, मेरे महवाब के इलावाउ, मेरे राज्य के जीन्स पहाड़ी जीन्स जो मेरे अंदर हैं यह बात तक्रीक है आपने पहाड़ों में जो रहते हैं और यहां पर विच्छु घास उसको छुए तो ऐसा लगा है विच्छु जैसा डेंकर लगे और खाये तो ऐसा कि पुरा हिरन की तरह थेर की तरह जीते की तरह दोड़े और बहु पलफूल है कोई पॉलिशन नहीं है देखो कितना सुंदर इन्वाइरमेंट है ओभी सीटी तो इसे रहेगी नहीं जो अभी अभ्यासम कर रहे हैं जिनको वजन बढ़ाना हो वे तो अंकितांग जी की तरह सुर्यमस्कार करना वो दंड़ लगाना और भुजंगासन करो जी भुजंगासन बड़ा जबरदस्त है और ये भुजंगासन सर्भासन ओवर वेट को भी कंट्रोल करते हैं और कपाल भाती यह जो हमारी संगीत मंडली है सब कपाल भाती करो कपाल भाती से भी भाती-भाती के रोग दूर होते हैं और चलो ये बेटी ओ सब की सब सुरूरे मसकार करो हाँ ये मामला जबरदस्त है कि वाल अंकीता ही क्यों करें सब के अंकच्छे आने चाहिए अंकिता के तो अंकच्छे आते ही हैं तो लंबे-लंबे शासों के साथ ये दो अभ्यास और ये तीन अभ्यास लेट करके चलो जी द की तुनों से कर रहा हूँ और अरधालासन पाद़टा संद्री चक्री कासन करें चिनको अभी सीटी है गोधन अरक और मेदोहर्वती ले दो गोली स inferior दो पर श्याति गोधन अरक के साथ मेदोहरवटी खाली पेट खाने के बाद वेट गो लोकी के जूस के साथ लोकी पेठा गाजर अनानास और ये मोसमी का ये जितने और सबसे अच्छा है जिसमें कैलोरी बहुत कम है एनर्जी पूरी मिलती है वाटर मेलन तो ऐसे ये अभ्यास करें मेदोहरवटी गोधन अरक के साथ खाने के बाद वेट गो नमाक मीठा अनाज बंद कर देते हैं मिलेट्स और सबसे अच्छा है शाक से अफजी अफ़ाल सलाद खेलाते हैं और स्नोरिंग स्लिप एपनिया वालों के लिए थोड़ी कफ की प्रकृती ज्यादा होती है उनको अ सिस्टोग्रिट डायमेंड काचनार गूगल वृद्धिबादी का बटी काचनार घनवटी यह सब भी हम देते हैं गरम पानी पिलाते हैं श्वगंधा की पत्तों की चाय पिलाते हैं यह सब वेट को भी कम करती हैं तो यह जो मोटापा है यह जो थारेड की प्रोब्लम है ये जो स्नोरिंग सिल पैपलियां की प्रॉब्लम है शरीर में जो गाठे हैं और सबसे बड़ी बीमारी है प्रमाद हाँ बीमारी बुराई और प्रमाद में पचास लाग कोड़ पे प्रत्यक्षरूप से और परोक्षरूप से इंडारेक एक एक पहर से करो बिट आप हाँ ए काँअब हैं और आफ और मैं क्या रहा हा था जिनको कफ़हज रोग नस्से करना चाहिए उनको स्वासरी अब रोंकों का सेवन करना चाहिए और पानी हमेशा Pa पिणा चाहिए और-बय र सोग्राइब पुरह पत्ते को क्रस्ट कर लें एलवरा हल्दी बहएड़ा मिल जाये तो रची बात है और इसका गरारा करें, स्नोरिंग, स्लिप एपनिया, थारेड की प्रोब्लम, साब दूर हो जाते, क्या अध्भूत है साब, अध्भूत, हाँ, ये गले के लिए जिनको स्वरभंग हो जाता है, उनके लिए इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता, तो आज यहां आनन्द ही नहीं, परमानन्द है, कल मैंने अनीता शर्मा जी को बोला कि हम देव प्रयाक की, दिव्य भूमी, सिद्ध भूमी, सिद्धक्षित रहे हैं, यहां से योग कराएंगे, बोले जी फिर तो आनन्द आ जाएगा, जो हमारे इंडिया टीवी के जो दर्शक है, जब ये दिश्य देख दर्शक नेमनों को सास साधक कहोंगा, जर्शक तो ख़ली देखते हैं, तो एक योग साथ ही हमारे इजिए योगी है, वो भी आज आनन्दी तो हो रहे होंगे, और कहरे होंगे कि स्वामी जी जब अगली बार जाओगे तो हमको भी साथ में लेके जाएगे आईगे, बिनक तो कपाल भात ही और एक अनुलोम मिलोम पूरी बोड़ी का मेटमरेजम ठीक हो जाता है तो मोटा पा तो किसी को नहीं रहेगा